रिम्स के तर्ज पर आजाने राची के हसाग में पश्वों के लिए बड़ा स्पताल बनेगा पश्वों के इस हॉस्पीटल में बिल्कुल वैसे इलाज होगा जैसे इंसानों के स्पतालों में होता है सब कुछ ठीक ठाक रहा और कोई बड़ी अरचन नहीं आई तो राज्जी की हेमन सोरें सरकार 29 दिसंबर के पहले राज्जी में रिम्स के तर्ज पर पश्वों के लिए बनने वाले हॉस्पीटल की योजना पर सहमती दे सकती है पश्वोपारन विभागने राजधानी रांची के हिसाग में 4 करोड की लागत से पश्वों के लिए एक ऐसे हॉस्पीटल के निर्मान पर काम कर रहा है जहां पर पश्वों का इलाज 7 दिन 24 गंटे होगी जरूरत पढ़ने पर पश्वों को भरती भी लिया जाएगा विभाग को एक सब्ताह के अंदर भेजेंगे ताकि और प्रियास करेंगे किसकी स्विकृती हो जाए बजट में इसका प्रभीजन किया 24 इंटो 7 में जिसमें की OPD की सुविधा पस्वों के लिए की जाएगी और जार्खन राज में पहली बार ऐसा होगा कि 24 गंटे किसी भी पस्वों के इलाज के लिए लोगों को इंतजार नहीं करना पड़ेगा आप 24 गंटे में कभी भी वहां जाके भरती करा सकते हैं और उसकी नीव अब रखी जा रही है उसका सारा प्लानिंग तयार हो गया विभाग को एक सब्ताह के अंदर भेजेंगे ताकि और प्रियास करेंगे किसकी स्विकृती हो जाए बजेट में इसका प्रोविजन किया राज्य में बनने वाला ये पहला ऐसा पशू हास्पिटल होगा जहां पर एमर्जनसी की तरह डॉक्टर की तैनाती रहेगी अब से पहले ये सुविधा उत्राखंड राज्य में है अब इस समस्या ये हो रही थी कि किसी पशू के बिमार होने पर पशू पालक दिन होने का और हॉस्पिटल खुलने का इंतजार करती है कई बार देरी की वचे से पशू की मौद भी हो जाती है अगर ये होस्पिटल बना तो पशू पालकों को बहुत फायदा होगा हिसाग में बनने वाले हॉस्पिटल में दवा की दुकाने पशू पालकों को ठहने की ववस्था ऑपरेशन थियेटर ऑक्सिजन की ववस्था के अलावा आईस्यू तक का इंतजाम रहेगा इलाज के अभाव में अब किसी भी पशू की अकाल मौत नहीं होगी राजधानी राची के हिसाग में बनने जा रहा पशू चिकित साले को आप पशू का नया रिम्ज कह सकते हैं कर्वन दिवासीज के साथ अजयलाल न्यूज एलेवन राची लाइक अंड शेर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बेल आइकोन न्यूज लावन भारत सच है तो दिखेगा